हेलो फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। तो एक और इंटरेस्टिंग comparison वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। अलग अलग ब्रांड के दो पॉपुलर स्मार्टफोन, एक तरफ Realme का 10 जिसे कंपनी ने लेटेस्ट में लॉन्च किया, वही दूसरी तरफ मोटो का G62 5G जिसे कंपनी ने कुछ टाइम पहले लॉन्च किया। इन दोनों स्मार्टफोन के अगर प्राइस की बात करी जाए तो Realme के 10 को तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में फोर जी बी की रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ मोटो के G62 5G को चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में सिक्स जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन में सिर्फ वन थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, पर मोटो के G62 5G के पास एक बहुत बड़ा एडवांटेज है कि आप लोगों को वन थाउजेंड रुपये ज़्यादा खर्च करने के बाद सिक्स जी बी और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग भी जानना चाहते हो कि फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ से कम के प्राइस में आप लोगों को कौन सा स्मार्टफोन को बाई करना चाहिए, जानने के लिए आज की इस comparison वीडियो को आप लोगों को पूरा जरूर देख के जाना चाहिए। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। दोनों स्मार्टफोन के अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। Realme के 10 में मीडियाटेक का हीलियो जी नाइनटी नाइन का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ मोटो के G62 5G में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वैसे तो परफॉर्मेंस के मामले में मोटो का G62 5G थोड़ा सा बेटर हो जाता है, पर मोटो के G62 5G के पास एक और एडवांटेज है क्योंकि आप लोगों को 5G processor देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के 10 में सिर्फ 4G processor देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन के अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए, जिस तरह परफॉर्मेंस के मामले में मोटो का G62 5G better हो जाता है, उसी तरह डिस्प्ले के मामले में Realme का 10 काफ़ी ज़्यादा बेटर हो जाता है, क्योंकि Realme के 10 में 6.4 इंच की full H D plus super AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ मोटो के G62 5G में 6.5 इंच की full H D plus I P S display देखने को मिल जाती है, पर डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। स्मार्टफोन की अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो Realme के 10 के बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर 1.8 अपर्चर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वही दूसरी तरफ मोटो के G62 5G के बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर 1.8 अपर्चर देखने को मिल जाता है। बाकी के दो कैमरे 8+2 मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। सेल्फी कैमरे की अगर बात करी जाए तो मेगापिक्सल में तो कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता, पर इन दोनों स्मार्टफोन के सेल्फी कैमरे के अपर्चर में डिफरेंस जरूर देखने को मिल जाता है। Realme के 10 में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है जिसका अपर्चर f2.45 aperture देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ मोटो के G62 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है जिसका अपर्चर f2.2 aperture देखने को मिल जाता है, जो कि मोटो के G62 5G का सेल्फी कैमरे का अपर्चर कम है, इसीलिए आप लोगों को सेल्फी कैमरा बेटर देखने को मिल जाता है मोटो के G sixty two five G में। अपने स्मार्टफोन के अगर ऑडियो फीचर की बात करी जाए तो मोटो के G sixty two five G में डॉल्बी एटमॉस देखने को मिल जाता है, जबकि Realme के 10 में डॉल्बी एटमॉस देखने को नहीं मिलता। वहीं इन दोनों स्मार्टफोन के अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो बैटरी तो दोनों स्मार्टफोन में एक जैसी देखने को मिल जाती है, पर चार्जिंग स्पीड में डिफरेंस जरूर देखने को मिल जाता है। Realme के 10 में फाइव थाउजेंड एम ए एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, थर्टी थ्री वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ मोटो के G sixty two five G में भी फाइव थाउजेंड एम ए एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, ट्वेंटी वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर की अगर बात करी जाए तो Realme के 10 और मोटो के G sixty two five G इन दोनों स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। मोटो के G sixty two five G का प्राइस वन थाउजेंड रुपीज ज़्यादा, पर आप लोगों को सिक्स जी बी रैम वाला वेरिएंट देखने को मिल जाता है, गेमिंग प्रोसेसर थोड़ा सा बेटर देखने को मिल जाता है और आप लोगों को फाइव जी नेटवर्क का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, एक अच्छा कैमरा सेटअप भी देखने को मिल जाता है, नियर स्टॉक एंड्रॉयड का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग भी फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ से कम के प्राइस में कोई नया स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हैं या फिर इन दोनों स्मार्टफोन को लेकर कंफ्यूज थे कि कौन सा स्मार्टफोन लेना सही रहेगा, तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करता हूं कि आप लोग मोटो के G sixty two five G को वन थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा खर्च करके बाई करें।